दोस्तों, साथियों, नमस्कार। आज हम आपके सामने में उन लोगों के से मुखातिब हो रहा हूँ जिनका कुछ अपना सपना है। क्या है कि हमको UPSC बने, सिविल सर्वेंट बने। तो आज का आप लोगों के लिए एक सुनहरा अवसर है। वो दिन जिसका इंतज़ार कर रहे थे काफ़ी समय से। कुछ लोगों ने है तो ट्वेल्थ के बाद से ही शुरुआत इंतज़ार करते हैं। कुछ लोग ग्रेजुएशन करने के बाद होते हैं, जिनकी एज इक्कीस साल के हो जाते हैं, वो शुरुआत करते हैं। तो आज मैं आपको उन सब के बारे में बताऊंगा कि एलिजिबिलिटी क्या है, एग्ज़ाम कैसे देंगे, तैयारी कैसे करेंगे, प्लस और नोटिफिकेशन कब है, कब तक लास्ट डेट है फॉर्म भरने का, ये सब हम आपको बताने जा रहे हैं। तो कृपया आप सब लोग इस बात को बड़ा गौर से देखें, खास करके उन विद्यार्थियों के लिए हैं, स्टूडेंट के लिए हैं, जिन्होंने अपना नई उम्मीद के साथ यहाँ पे आए हैं। तो मैं चलता हूँ, बता रहा हूँ कि सिविल सर्विस प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन 2023 का नोटिफिकेशन 1 फरवरी 2023 को आ गया है। जो भी आपको इसके बारे में ज़्यादा से हमसे ज़्यादा जानकारी रखता है, कम से कम इसकी नोटिफिकेशन जो है वेबसाइट पे जाके ज़रूर चेक करेंगे। फिलहाल मैं आपको जितनी जानकारी दे देगा वो आपके लिए बहुत ही है। फिर भी अपना, चूँकि एक ias officer बनने जा रहे हैं, देश के सब सर्वोच्च संस्थान पे जाके कमांड संभालने वाले हैं, तो हमारी बातों पर ध्यान न दे करके आप खुद को देखिए, क्या कि पढ़ना आपको है, करना आपको है, बस आपको क्या है कि एक डिसीजन लेना है कि हमको सिविल सर्वेंट बनना है। ये सिविल सर्वेंट एग्जाम में क्या होती क्या है कि लोग क्या करते हैं कि सबसे पहले वो तैयार ही नहीं कर पाते हैं, डिसीजन नहीं ले पाते। अगर जिस दिन आपने ठान लिया कि हमें सिविल सर्वेंट बनना है, खाली ठानना है आपको, जब आप ठान लेते हो तो समझ लो कि 90% आपका काम हो गया है। 10% वो बैठकर तैयारी करना है, वो भी मैं आपको तरीके बताऊंगा, कौन सब्जेक्ट लेंगे, कैसे लेंगे, वो सब बताऊंगा। तो फिलहाल तो फॉर्म भरने का आ टाइम आ गया है, पहले फॉर्म फिलअप कीजिए। फिलअप करने वाले वो बंदा जो अपीयरिंग कैंडिडेट है ट्वेल्थ वाले ग्रेजुएशन में, वो भी बैठ सकता है। तो आप ज़रूर ज़रूर कम से कम ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए, तैयारी कीजिए। तैयारी अपने आप, जब आप जब घर से निकलोगे नहीं तो मंजिल कहाँ से तैयार करेंगे, इसलिए तैयार शुरुआत कीजिए। तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इसका नोटिफिकेशन आ गया है, 1 फरवरी 2023 को आया है। कमेंसमेंट ऑफ एग्जामिनेशन है 28/5/2023 को प्रिलिमिनरी का एग्जाम होने वाला है। ड्यूरेशन का एक एग्जाम होगा, एक दिन का होगा। Last date of receipt of application, ध्यान रखिएगा, मुगलई में मुगलाते में मत रहिए, फॉर्म भरना है तो भरना ही पड़ेगा, आप भरिए। जैसे ही आप इसको भरेंगे आपके लिए अच्छा होगा। तो इसका डेट क्या है, लास्ट डेट ऑफ रिसीप्ट है 21 फरवरी दो, दो हज़ार तेईस को अप टू सिक्स पी एम तक इसका टाइम है। तो आप भर दीजिए और इसको डेट को अपलोड कीजिए एक दो डेट ऑफ अपलोड है एक फरवरी को ही हुआ है और डाउनलोड नोटिफिकेशन है जो भी, वो भी आप साइट पे जाके डाउनलोड करेंगे। अब आता है कि आपको तैयारी करनी है तो कैसे करेंगे, तो इसमें सिलेबस क्या है, कौन-कौन से एग्जाम होते हैं वो आपको बताते हैं। ये एग्जाम जो होता है थ्री चरणों में होती है। पहला होता है प्रिलिमिनरी होता है, दूसरा होता है मेन होता है, तीसरा होता है इंटरव्यू होता है, मेन होता है। अब इसके एग्जाम के लिए सिलेबस क्या है आपको मैं उस पर बातें करूंगा। एलिजिबिलिटी क्या है कि जो भी बंदा ग्रेजुएशन कर चुका है वो इसके एलिजिबल है, एनी डिसिप्लिन एनी डिग्री में कर सकते हैं। तो आपको सबसे पहले एज के बारे में बता दिया, एग्जाम में क्या क्या चीज़, डेट ऑफ एग्जामिनेशन भी बता दिया आपको कितना है कि डेट ऑफ एग्जामिनेशन 28 मई को 2023 को है। मेन का एग्जाम क्या है, 15 टू 29 सितंबर को होगा 2023 को। नंबर ऑफ पेपर प्रिलिमिनरी में दो पेपर होंगे, मेन में नाइन पेपर होंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे पीटी में, प्रिलिमिनरी टेस्ट में, और इसमें क्या है डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन होंगे। पीटी में ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन आपको दो घंटे का होगा, यहाँ एग्जामिनेशन होगा तीन घंटे का होगा। टोटल मार्क्स प्रिलिमिनरी में 400 है और मेन में सत्रह सौ पचास, one thousand seven hundred fifty marks के मेन होंगे। मीडियम ऑफ एग्जाम इंग्लिश, हिंदी या कोई भी लैंग्वेज में दे सकते हैं जो ऑप्शनल है। इंग्लिश और हिंदी प्रिलिमिनरी में होंगे, लेकिन मेन का examination except language paper Hindi and English. सबसे बड़ी बात है प्रिलिमिनरी के लिए आपको सबको ध्यान में रखना है कि निगेटिव मार्किंग होती है, इस बात का ख्याल है कि वन थर्ड मार्क्स आपके कट जाएंगे। मेन में नो निगेटिव होते हैं, मार्क्स का इसका काउंट नहीं होगा। मेन में इंटरव्यू के समय इसका मार्क्स काउंट होगा, किसमें, इंटरव्यू के लिए। तो ये हो गई आपको पैटर्न एग्जाम का, कैसे एग्जाम और सिलेबस में क्या होगा वो हो गया। अब आते हैं कि UPSC के एग्जाम में कैसे एलिजिबिलिटी मिलती है आप लोगों को, वो मैं आपके बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले है कि जो भी बंदा है सोच समझ के पूरा होश हवास से इसको एग्जाम देना है। मैक्सिमम एज लिमिट है बत्तीस thirty two years, number of attempt six attempt है, इसलिए जो भी होश हवास के साथ करेंगे। ओबीसी में क्या है, पैंतीस साल एज है, नंबर ऑफ अटेम्प्ट नाइन है। एससी एसटी के लिए thirty two plus five years है, ओबीसी में thirty two plus five three years, ध्यान रखिएगा थर्टी टू मैक्सिमम एज है। फिर उसके बाद एस सी एस टी के लिए कोई लिमिटेशन का नहीं है, अनलिमिटेड है, as per main age limit है ना, सत्ताईस सैंतीस साल तक दे सकता है। फिजिकली हैंडीकैप बत्तीस thirty two years plus ten years, general then nine nine years and OBC nine years, S C S T के no up to age limit, जितना एज लिमिट है तब तक अप्लाई कर सकते हैं। उसमें क्या है कि जे एंड के के डोमिसिल्स के लिए, जे एंड के के लिए जनरल, जनरल के लेन के बत्तीस plus five year thirty seven है। Depending on the above category जो है ओबीसी जनरल सर्टी जो है डिजेबल्ड है उनके ऊपर में है। डिजेबल्ड पर्सन के लिए thirty two plus three percent three है प्लस थर्टी फाइव है, और इसमें जो number of parent up to उनका जो एज मार्क्स होता है वो है। अब आइए कि एक सर्विसमैन जो भी हमारे भारतीय सेना है, जो भी बीएसएफ है, सीएसएफ है, जो भी है वहाँ से आ, आ, आर्मी पर्सन है, उनके लिए thirty two plus five years thirty seven साल ईयर्स है। ये हो गई किनके लिए एज क्राइटेरिया हो गई। अब आइए कि एलिजिबिलिटी में देखिए कि जो भी बंदा है आईएएस के लिए जो करना है कि जनरल है मैक्सिमम है thirty two plus number of attempt six है, ओबीसी के लिए मिनिमम मैक्सिमम है थर्टी फाइव है, नंबर ऑफ अटेम्प्ट नाइन है, एस सी एस टी का up to till up age limit तक है, जो एज है उनके साथ। डिसेबिलिटी के लिए forty two up to age limit है, ये करना है। अभी क्या करेंगे आपको, हम सब क्या करना है, जो भी बंदे हैं जो एस्पिरेंट हैं उनको तैयारी करनी शुरू करनी है, तैयारी में एग्जाम देना है। अब एग्जाम देने के लिए क्या करना है, उनको तैयारी करनी है। जो हम आपको सब्जेक्ट बताए हैं आप अपने चॉइस के अनुसार आप इसे लेंगे, फिर उसके बाद आप फॉर्म भरेंगे, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। आपको करना क्या है, ये आपको प्रिलिमिनरी के लिए जनरल स्टडी 200 मार्क्स का होता है, 100 नंबर का क्वेश्चन होगा, 2 आवर्स का होगा, nine thirty M to eleven thirty A M. Number एक बात। सी सेट भी 200 मार्क्स का होगा, नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको कितना होगा, 80 मार्क्स का है, 2 आवर्स होंगे, 2:30 टू 4:30 पी एम। तो ये है। और इसमें सबसे बड़ी बात है कि <clears throat> आपको निगेटिव मार्किंग है, इसलिए इस बात का ख्याल रखना है कि आप तैयारी करते हैं तो इसका बात का ख्याल है कि निगेटिव मार्किंग के 1/3 है मार्क जो है आपका निगेटिव मार्किंग में कट जाएंगे। तो इसके लिए आपको ये तैयारी करनी है, कैसे करनी है। फिर उसके बाद जनरल इसके में सवाल कैसे आएंगे, इससे सवाल आते जनरल स्टडी से आएंगे, में पेपर 1 में होंगे, ईच क्वेश्चन 2 मार्क्स के होते हैं, हाँ? फिर सी सेट वाले पेपर में क्या है कि सी सेट पेपर वाले में 2.5 मार्क्स के होंगे, 8 है मार्क्स के होंगे, 80 क्वेश्चन होंगे। हाँ, प्रिलिमिनरी मार्क्स not we जो होता है ना वो इंक्लूड मेरिट लिस्ट में नहीं आएगा, लेकिन सिविल सर्विस में क्वालिफाइंग पेपर करना पड़ेगा, 33 मार्क्स आपको लाना ही पड़ेगा। तो ये बात ध्यान रखिए, 33 मार्क्स सी सेट का जो टू पेपर में 33 मार्क्स लाना ही पड़ेगा, कम से कम परसेंट लाएंगे तब आप क्वालिफाई करेंगे, हैं। फिर उसके बाद आते हैं, हम आपसे बातें करते हैं कि आप जो भी सब सब्जेक्ट लेंगे वो आपको तैयारी करना है कि अब मेंस के एग्जाम के लिए कि आपको पेपर वो 300 मार्क्स के होंगे, पेपर बी हो गए, इंग्लिश हो गए 300 मार्क्स के होंगे, पेपर काउंटर पे पेपर टू वन पेपर में एस सी होंगे 250 मार्क्स के होंगे। इस तरह करके आपको सारे पेपर है कि पेपर एट तक है वो आपको तैयारी करें। पर्सनैलिटी टेस्ट भी होती है, इंटरव्यू वो होंगे 275 मार्क्स के होंगे। सब टोटल ऑफ रिटन एग्जामिनेशन जो होंगे वो 1750 के होंगे और 275 आपके पर्सनैलिटी टेस्ट के, मतलब कि 2025 मार्क्स के होते हैं। तो ये हो गए कि आपको पेपर वन में एस्से होंगे, पेपर टू में जनरल स्टडीज हो गए, इंडियन हेरिटेज हो गए, हिस्ट्री हो गए, ज्योग्राफी हो गए, ऑफ द वर्ल्ड हो गए, प्लस पेपर थ्री में हो गए जनरल स्टडीज हो गए, गवर्नेंस हो गए, कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर में हो गया, सोशल जस्टिस हो गए, इंटरनेशनल रिलेशनशिप में हो गए। पेपर फाइव जो होगा वो <clears throat> जनरल स्टडीज से होंगे, जिसमें टेक्नोलॉजी होंगे, फिर इकोनॉमिक्स होंगे, डेवलपमेंट और होंगे, बायोडाइवर्सिटी होंगे, इन्वायरमेंट होंगे, सिक्योरिटी एंड डिसास्टर मैनेजमेंट पे आएंगे। पेपर फाइव में जनरल स्टडीज को ethics and integrity and aptitude, इस पे क्वेश्चन होंगे, सब ढाई ढाई सौ के मार्क्स है, सब जो है मार्क्स है। अब ऑप्शनल पेपर जो आएंगे सिक्स पेपर में आएंगे, वो क्या है कि पेपर वन में है ढाई सौ के मार्क्स, टू फिफ्टी मार्क्स के होंगे, और पेपर सेवेंथ है ये भी टू पेपर दो होंगे जो कि टू फिफ्टी होंगे। ऑल टुगेदर मार्क्स है कि पेपर ए पेपर बी मिले से लेके पेपर, पेपर काउंटर जो पेपर होंगे वो सब मिला के वन सेवन फाइव जीरो होंगे और वह टू सेवन फाइव होंगे, टोटल मिलाकर टू जीरो होंगे। ये सब क्वालिफाई करने के बाद आपकी सिलेक्शन होती है। तो इस बार बड़े उम्मीद की बात की जाती है कि इस बार का जो सीट है, कितने सीट है जो मैं आपसे बता, बताने जा रहा हूँ। इस बार की जो सीट थोड़ा ज़्यादा है, one two five five post है। UPSC civil service as per notification of civil service exam के लिए 2023 के लिए 1255 पोस्ट की वैकेंसी है। तो आप इसमें से कैसे तैयारी करना है, कैसे करना है वो बताएंगे। अब हम आपको कम से कम आपको सबसे पहले जो भी एस्पिरेंट है उन सबको शुभकामनाएं देते हैं कि कम से कम आप फॉर्म तो भर लीजिए।
फॉर्म भर दिए भाई, जनरल है, छः छः बार अटेम्प्ट देना है भाई, ऐसा नहीं है कि नहीं है आप में से जो भी पास करते हैं आप ही तरह के बंदे, जो नहीं कर पाते उनके दिमाग में ये बैठ जाता है कि ओवर कॉन्फिडेंट होना भी नहीं जरूरी है। आप रेगुलर कंटिन्यूअस काम करते रहिए, पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए, आप निकल जाएंगे। ओवर बर्डन, ओवर स्ट्रेस होकर नहीं पढ़ना है, पढ़ने में थोड़ी परेशानी हो जाएगी। तो उम्मीद करते हैं कि आप सब पहले फॉर्म भरने का जो डेट है उस डेट से पहले आप फॉर्म भर लीजिए। कब है फॉर्म भरने का बताया, एक बार फिर से बता देते हैं कि फॉर्म डेट ऑफ कमेंसमेंट है अट्ठाईस पाँच, सॉरी एग्जाम का ही होता है, एग्जाम हो गया। आपका एग्जाम है कि आप एग्जाम इसके जो डेट है एक फरवरी को निकल नोटिफिकेशन हुई है और अट्ठाईस पाँच दो हज़ार तेईस को एग्जाम कमिश्मेंट ऑफ एग्जामिनेशन है। और तैयारी कीजिए, फॉर्म भरिए, अच्छा रहेगा, नहीं तो देखते रह जाएंगे, समय भी निकल जाएगा, आप आगे भी नहीं निकल पाएंगे। तो ये बातें हैं कि आप इन सबको तैयारी कीजिए, हम आपके साथ हैं, टाइम टाइम पर आपको बताते रहेंगे। एक बार आप सबको मैं फिर से एग्जामिनेशन का पैटर्न बताने जा रहा हूँ। प्रिलिमिनरी में निगेटिव मार्किंग है, तीन स्टेज में एग्जाम होगा। एक पहला होता है प्रिलिमिनरी होगा, दूसरा मेन होगा, पर्सनैलिटी टेस्ट होंगे। प्रिलिमिनरी में दो तरह के एग्जाम होंगे, paper one and paper two. Paper one में होगा जनरल स्टडीज होंगे, हंड्रेड मार्क्स, हंड्रेड क्वेश्चन का दो सौ मार्क्स के होंगे, दो घंटे का। इस बात को कंठस्थ कर लीजिए। और पेपर टू में है क्वालिफाइंग इन विथ कितना है रिजल्ट है, थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स होना चाहिए। सी सेट का है, सी सेट में आप क्या है कि एट्टी क्वेश्चन होंगे, दो सौ मार्क्स होंगे, दो घंटे का, ये ध्यान रखिए। उसके बाद जब इसे पास करते हैं तो आपका एग्जाम होगा मेन एग्जाम। मेन एग्जाम में क्या है कि क्वालिफाइंग है, एसए क्वालिफाइंग है, इंग्लिश का है, तीन सौ नंबर का लैंग्वेज पेपर नंबर एक, दूसरा है एसए होंगे एक पेपर, दूसरा टॉपिक से ढाई सौ, टू फिफ्टी मार्क्स है। जनरल स्टडी का है चार पेपर है, करंट जनरल स्टडी का है चार इंटू ढाई सौ मार्क्स के होंगे। और ऑप्शनल पेपर आप जो भी सब्जेक्ट आपको अच्छा लगता है जिसमें आपकी पकड़ है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, सोशियोलॉजी है, एंथ्रोपोलॉजी है, साइंस से रिलेटेड है, मेडिकल से इंजीनियरिंग से रिलेटेड है, वो आपके ऊपर में आप लो। तो दो पेपर हो गए, मेन मार्क्स हो गए सत्रह सौ पचास प्लस पर्सनैलिटी टेस्ट मिलाकर वही बाईस सौ टू जीरो सेवन फाइव आपको लाना है। तो आप करेंगे तो तैयारी आपकी अच्छी होगी। करना क्या है कि आपको how to crack दो तरह के हो गए, या तो विथ कोचिंग लेके करेंगे या विदाउट कोचिंग हो जाए। करना क्या है कि प्रिपेयर योरसेल्फ। सबसे पहले कि माइंड सेट है कि आपको तैयारी करना है कि हमको सिविल सर्वेंट बनना ही है, आईएएस बनना है, चाहे वो आप, आप कोचिंग कीजिए, चाहे घर से कीजिए, ऑनलाइन कीजिए, जैसे कीजिए, क्योंकि आजकल बहुत सारे ऑप्शन आ गए हैं। यूट्यूब का भले इंटरनेट के ज़माने में आप हम लोग के टाइम वाले नहीं हैं कि हम लोग के समय में बहुत मुश्किल होता था, जो किताब पढ़ के ही करना पड़ता, लिखना पड़ता था। लेकिन आप का टाइम है कि आपके पास यूट्यूब है, गूगल है, आप इसकी मदद ले सकते हैं। तो प्रिपेयर मेंटली सबसे बात है। दूसरा है कि आपको जो भी अच्छा सब्जेक्ट लगे वो चुन लीजिए, नंबर एक। तीसरी बात है good study, acquire study material. ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा मटेरियल है पढ़वे नहीं करे, वो भी बात नहीं है। आप पढ़िए, नोट बनाइए, जो भी चीज़ करिए नोट बनाइए, करते जाइए। सबसे बड़ा लिखने की प्रैक्टिस करते जाइए और अकॉर्डिंग टू सिलेबस आपको चलना है। स्टडी प्लान बनाइए कि आपको कैसे पढ़ना है, क्या करना है, कितना काम करना है, कैसे, सब आपको आप ही आप ही है जो कर सकते हैं। आप अपने लाइफ को डिसिप्लिन करना पड़ेगा सबसे पड़ेगा लाइफ को। ऐसा नहीं कि आप आज पढ़ दिए एक हफ्ता छोड़ दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं। पढ़िए, लिखिए, पढ़िए, आंख से देखिए, चाहे वो यूट्यूब देखिए, गूगल देखिए या जो भी है। प्लस रिवाइज रेगुलरली। आप देखिए, टेक मॉक टेस्ट, जो भी आपको जहां से भी मिलता है मॉक टेस्ट, आजकल बहुत सारे ऑप्शन है, मॉक टेस्ट होते हैं, फ्री में आते हैं, कुछ पेड होते हैं, जैसी आपके ऊपर, लेकिन सिंसियरली आप मॉक टेस्ट देते रहिए, उसे कॉन्फिडेंस रखता है, बढ़ते हैं। साथ में करंट अफेयर से रखिए, न्यूज़पेपर जरूर पढ़िए, जो भी न्यूज़पेपर आपको है, सपोज करके हिंदू के बारे में बताते हैं लोग, हिंदू अच्छा है, हिंदू पढ़िए, वो पढ़िए। ग्रूम योरसेल्फ इंटरव्यू, और अपने तैयारी कीजिए, प्रीवियस क्वेश्चन देखिए, और साथ साथ स्ट्रेस कम करने के लिए योगा कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, ये आपके लिए बहुत बड़ी बात है। जब आप इन सब चीज़ का करेंगे तो आपके लिए बहुत काम आएंगे। आपको हम बता देते हैं कि कुछ किताबें हैं जो UPSC की प्रिपरेशन में बड़ी काम आते हैं, जो बहुत ही पॉपुलर है। इंडियन पॉलिटिक्स के लिए लक्ष्मीकांत जी का है, इंडियन हिस्ट्री के आर एस शर्मा का है, मेडिवियल हिस्ट्री के लिए सतीश चंद्रा जी का है, स्पेक्ट्रम मॉडर्न इंडिया के लिए है, ज्योग्राफी के लिए मजीद हुसैन साहब का है, कल्चरल बाय नितिन सिंघानिया करके है, इकोनॉमी के लिए रमेश सिंह है, रमेश सिंह है, और इन्वायरमेंटल के लिए शंकर दास शंकर जी है, शंकर जो आई एस है उनके हैं। साथ साथ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए रवि अग्निहोत्री अघारी जी का है, सोशियोलॉजी के लिए राम आहूजा का किताब पढ़ते हैं, इंटरनेशनल रिलेशनशिप के पुनीत सिंह, इंटरनेशनल सिक्योरिटी के लिए, इंटरनल सिक्योरिटी के लिए अशोक कुमार जी का किताब पढ़ सकते हैं। गवर्नेंस बाय इस पर लक्ष्मीकांत, एम लक्ष्मीकांत के लिए एथिक्स लेक्शन का, का है उससे लीजिए। ऑक्सफोर्ड का एटलस जरूर घर में रखिए। एससी के लिए दिशा वन फाइव वन का ले लीजिए। अरिहंत का सी सेट का ले सकते हैं। World history by Arjun Dev ji का है वो पढ़िए। एनसीईआरटी किताब जो है उसको तो भूलना ही नहीं है, वो आपके लिए क्या बोल रहा है, गीता है, रामायण है, जो कह लीजिए आपका बेस है, इसलिए आप इसको साथ रखिए। एनसीईआरटी का रखिए। एनसीईआरटी का लिए महेश कुमार भाई का या बर्नवाल पार्ट वन रखिए। एनसीईआरटी का Mahesh Kumar and Barnwal part two रखिए। दिशा का टू से ट्वेंटी सिक्स ईयर का प्रीवियस सोल्व क्वेश्चन पेपर है वो देख लीजिए। और न्यूज विशाल मेन है वो देखिए। और ह्यूमन एंड फिजिकल ज्योग्राफी के लिए जीसी ले लियों का रखिए। और सोशल प्रॉब्लम के लिए भाई राम आहूजा जी का है। तो ये किताबें कुछ है जिसको आप ध्यान में रखिए कि कहाँ से किताब पढ़ना है, क्या करना है, वो आपके लिए ज़रूरी है। आपको बता दें कि एनसीईआरटी का जो बुक है वो अपना एक साथ बना के रखिए। हिस्ट्री के लिए रखना है टुवर्ड सिक्स क्लास से लेके ट्वेल्थ तक, इलेवेंथ तक का हिस्ट्री के लिए ले लीजिए। कल्चर के लिए भी आपको क्या करना है, हम्म, कल्चर के लिए क्या करना है कि इलेवेंथ से ले लेके रख लीजिए क्लास ट्वेल्थ से के। फिर उसके बाद क्या है, सो, सोसाइटी के लिए क्लास सिक्स से लेके सोशल साइंस के लिए, सोशल साइंस के लिए सिक्स टुवर्ड्स ट्वेल्थ किसका रखना है, एनसीईआरटी है। ज्योग्राफी के लिए क्लास सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक का आप ज्योग्राफी ले लीजिए, जो आपको इकोनॉमी में भी काम आएगा, सारे में काम आएंगे, इकोनॉमी, सिविल साइंस, जो जीके के लिए प्लस जनरल के लिए, प्लस पॉलिटिक्स के लिए आपको क्लास टेंथ से स्टार्ट कीजिए, ट्वेल्थ तक का लेके रखना है। और इकोनॉमिक्स के लिए इलेवेंथ से लेके इलेवेंथ के रखिए, टेंथ के लेके ट्वेल्थ के सारी किताबें आपको रखना है। प्लस साइंस के लिए भी आपको रखना पड़ेगा, साइंस के लिए भी किताबें सब है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। हाँ, तो साइंस के लिए क्या है, वो ये सिक्स टुवर्ड्स ऑनलाइन, मैंने सारी किताबें आप एनसीईआरटी का जो बुकलेट है वो मंगा लीजिए। हो सकता है कि वो आपको मिले ना मिले, आप उसके ऑनलाइन ले सकते हैं। मार्केट में सब कुछ अवेलेबल है। पैसे खर्च करेंगे तो भी, ना करेंगे तो भी आपको तो आ, आ, सबसे बड़ी चीज़ है कि जज्बा होनी चाहिए दिल में कि हमें निकालना है। तो हम उम्मीद करते हैं कि ये बातें हम आपको थोड़ा सा ब्रीफ में बताए हैं। अगर कुछ जानकारी लेनी है तो आप इसके जो UPSC के जो साइट है उनको देखिए। शुरू में आपको फीस सौ रुपये लगेंगे फॉर्म भरने में, पीटी में, और गर्ल्स कैंडिडेट को कोई फीस नहीं लग, लगता है, और बाकी लोगों का जो एज पर नॉर्म्स है वो है। तो आप देख लीजिए जिस कैटेगरी में आप आते हैं, एक बार फॉर्म भर लीजिए और देखिए। और एक बार रजिस्ट्रेशन एक ही बार होता है, है ना, तो रजिस्ट्रेशन देख के करेंगे, और अगर रजिस्ट्रेशन कर देते हैं या नहीं बैठते तो वो भी काम आएगा आपका। ऐसा नहीं कि आप नहीं दे पाओगे, आपके लिए वो काउंट होगा। तो ऐसा नहीं करें कि आप रजिस्ट्रेशन कर दें और फॉर्म न करें। तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये जानकारी बहुत काम आएगी, और हमारी उम्मीद है कि आप में से इतना को सिंसियरली डिवोशन के साथ, डेडिकेशन के साथ, डिसिप्लिन के साथ, three D dedication, devotion, discipline, तीन को कंटिन्यू कीजिए, सक्सेस आपके हाथ में है। ये मत देखो कि कौन क्या कह रहा है नहीं कह रहा है, उस बातें पर बिल्कुल मत जाओ। फलाने ने फलाना किताब पढ़ा, बिल्कुल मत जाओ। फलाने ने बोला इधर सिर रख के सो, बिल्कुल इन सब पर मत जाना। आपका जो बोलता है, मन करता है वो कीजिए। आपको मन में ये बैठाना है ना कि हमको एक सिविल सर्वे पे है, ये बारह जो बारह सौ कुछ जो सीट बताएं उसमें से एक सीट आपके लिए है, आप जरूर सक्सेस होगे। हैं तरीका आपको मैं बताता रहूँगा, मैं हमेशा आपके साथ रहता रहूँगा, और उम्मीद करता हूँ कि आप में से जितने भी लोग, पिछले बार भी मैंने अच्छे खासे लोगों को बताया था, जिसमें से अच्छे अच्छे लोग सब बहुत सारे लोगों ने निकल गए, मैं उन सबका नाम भी बताऊंगा जब आने वाले समय में। मैं थोड़े समय में बताता हूँ और अपना करवाना है, करना आपको है, तैयारी आपको करना है। आपके दूसरा काम क्या है, आपने जब समर में उतर चुके हैं कि हमको सक्सेस होना है तो आप सक्सेस होंगे। दिमाग से ये निकाल दीजिए कि नहीं, नहीं होंगे। बातें बनाने वाले लोगों से दूर रहिए, कर्म पर विश्वास कीजिए, सफलता आपको जरूर मिलेगी। तो ये बातें आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप सब फॉर्म भरिए, फिलअप कीजिए और आगे के बाद तैयारी कीजिए। हम आपके साथ रूबरू होंगे। कुछ जानकारी लेनी है तो आप हमसे लेते रहेंगे। तब तक के लिए मेरे जो ये जो यूट्यूब है उसको लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आप सक्सेस होंगे और हम दिल से मेरी दुआ है कि आप पहली ही बार में आप सक्सेस हो जाए। लगन आपको करना है, मेहनत आपको करना है, हमारी दुआएं आपके साथ है। हमारा तैयारी करने का तरीका हम आपको बताएंगे। आप या तो घर पे बैठ के कीजिए डिसिप्लिन में, में अगर आपके पास पैसे हैं तो कोचिंग लीजिए, गाइड करते हैं, या यूट्यूब वगैरह वगैरह सारे आजकल तो सोशल मीडिया पर बहुत सारी चीज़ आती है, तो करते रहिए, आगे बढ़िए, भगवान आपको मदद करे। Thank you.